नमस्ते दोस्तों, मैं ankur arya आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल सत्य सनातन में। तो दोस्तों, जैसे कि पिछली वीडियो में हमारा इस बात का जिक्र चल रहा था कि आत्मा है और उसके साथ में जो जीवात्मा का यह शरीर होता है वो किस प्रकार से एग्जिस्ट करता है। तो हमने बात की थी कि किस प्रकार से पंचतत्व से मिलकर यह शरीर बनता है और इस शरीर में आत्मा एक वाहक की तरह सवार होकर सवारी करती है और ये जो शरीर है ये आत्मा का वाहन है। तो ये प्रकृति अर्थात पुरुष और प्रकृति ये हमेशा अनित्य होते हैं। वेद ने इनको अनित्य कहा है, ये कभी भी नष्ट नहीं होते हैं। आधुनिक विज्ञान क्या कहता है कि जो प्रकृति अर्थात प्रकृति में हमने किसको माना है, सत्व, रजस और तमस को। जो परमाणु है, परमाणु के जो तीन भाग हैं, सत्व, रजस और तमस, उसी को आधुनिक वैज्ञानिक तीन अलग हिस्सों की बात करते हैं। वो कहते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो वो भी यही कहते हैं कि ये हमेशा हमेशा रहने वाले हैं और ये कभी भी नष्ट नहीं होते। सृष्टि के विनाश के समय यह पूरा ब्रह्मांड परमाणुओं में विभक्त हो जाता है और पुनः शनैः शनैः धीरे धीरे पुनः मिलकर यह ब्रह्मांड वापस बनता है। तो ऐसा साइंटिस्ट लोग भी मान चुके हैं। यही बात ज्यों की त्यों वेदों से उठाई गई है, यह मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं। तो बात करते हैं, हम थोड़ा आगे चलते हैं और अब विषय आता है आत्मा का कि आत्मा एग्जिस्ट करती है या नहीं करती है। तो एक सुप्रीम पावर है, ये सभी मानते हैं। उसमें चाहे हम सनातन धर्मी भाई लोग हों या फिर हमारे इस्लाम के भाई लोग हों या फिर क्रिश्चियनिटी के जो लोग हैं, वो सब मानते हैं कि एक सुप्रीम पावर तो है। तो हम उसको ईश्वर कहते हैं, वो उसको अल्लाह कहते हैं और वो उसको god कहते हैं। तो सुप्रीम पावर को सबने माना है। अब आती है आत्मा की बात। हम कहते हैं कि आत्मा है। इस्लाम क्या मानता है कि शरीर के अंदर रूह है, आत्मा है। ये दो विषय हुए। क्रिश्चियनिटी की तरफ बढ़ते हैं। क्रिश्चियनिटी के अधिकतर लोग ये मानते हैं कि आत्मा नाम की कोई चीज नहीं होती है, ये एकमात्र जन्म होता है और आप इस जन्म को पूरे अच्छे तरीके से जो भोग करना है उस भोग को कर लीजिए। तो अब हम बात करते हैं, इस्लाम को भी हम छोड़ देते हैं, वो हमारा विषय नहीं है, क्रिश्चियनिटी को भी हम छोड़ देते हैं, वो हमारा विषय नहीं है। तो हम बात करते हैं अपने ऊपर। तो हमारा तो निर्भ्रांत रूप से प्रत्येक सनातनी का ये मानना है कि आत्मा होती है और पुनः पुनः जन्म को प्राप्त होती है। लेकिन कभी-कभी जब चार्वाक, अब यहां प्रॉब्लम आती है, चार्वाक लोग, बौद्ध लोग, क्रिश्चियनिटी के लोग कई बार इस विषय को उठा देते हैं कि आत्मा नाम की कोई चीज नहीं है। और हमारे भी कुछ ऐसे भाई बंधु होते हैं जो बेचारे पूरे ज्ञान को तो प्राप्त हो नहीं पाते हैं, एकेडमिक एजुकेशन में फंसे रहते हैं और इतना पता नहीं होता है उनको जिनको कि आत्मा भी होती है। तो साइंटिस्ट अपने अलग-अलग तर्क वितर्क देकर सिद्ध कर देते हैं कि शरीर के अंदर जो हमारा माइंड है सिर्फ वो काम कर रहा होता है और उसी से ही हमारे पूरे शरीर का संचालन हो रहा है। तो वो इस विषय को मानने को तैयार नहीं होते। तो इसी बारे में तकरीबन ये 2014 की बात है, तो मेरी एक ऐसे ही साइंटिस्ट भाई से मेरी मुलाकात हुई, तो हम बातचीत ऐसे ही कर रहे थे, तो वही विषय मैं आपके सामने आज रखना चाहूँगा। तो बातचीत ये चल रही थी कि जो हमारे शरीर के अंदर सेल्स की जो मैक्सिमम एज है वो सेवन ईयर है। सेल्स हमारे बनते रहते हैं, मरते रहते हैं, बनते रहते हैं, मरते रहते हैं। जो हम भोजन करते हैं उससे हमको नए सेल्स बनते रहते हैं और जो हमारे पुराने जो सेल्स होते हैं वो ख़त्म होते रहते हैं। तो मैंने उनको कहा कि क्या हम इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं कि एक जैसे फाउंटेन चलता है, नीचे से हम पानी दे रहे हैं, ऊपर फव्वारा उठ रहा है और फव्वारा इतनी हाइट तक अगर जा रहा है, तो जब हम नीचे से पानी देना बंद कर देंगे तो धीरे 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 फव्वारा नष्ट हो जाएगा। तो वो जो नीचे से हम पानी दे रहे हैं वो क्या है? हमारा भोजन, जिसके विषय में हमने पिछली बार बात की थी कि इस भोजन से मिलकर ही ये शरीर बना हुआ है। यदि हमने भोजन देना बंद कर दिया तो फुहारा अर्थात ये शरीर भी नष्ट हो जाएगा। तो मैंने कहा ऐसा बोल सकते हैं? उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल बोल सकते हो। तो मैंने कहा कि जब सेल्स मरते हैं तो शरीर के अंदर कोई तो एक कांस्टेंट चीज होगी जो बचपन से लेकर के, जवानी से लेकर के बुढ़ापे तक की चीज को याद रखती है।
मान लिया कि मेरे जो माइंड के सेल्स हैं, जहां पर मेरी सारी चीजें मान लिया कि रिकॉर्ड हो रही हैं, मान लिया कि फिजिकल थिंग है, सेल्स हैं, कुछ ऐसे सेल्स हैं जिसमें मेरी सारी यादें रिकॉर्ड हो रही हैं, पर वो जो सेल्स हैं अगर मान लिया उसी की एज सेवन ईयर है तो सात साल के बाद तो नष्ट हो जाएगा। लेकिन बचपन की बात मुझे नब्बे साल तक, सौवें साल तक कैसे याद रहती है? वो जो कांस्टेंट थिंग बनी हुई है वो शरीर के अंदर क्या है? तो उसने कहा कि जो हमारे ज्ञान है वो ट्रांसफर होता है, यानी कि समझ रहे हो, जो पुराने सेल्स मरे हैं वो नए सेल्स को पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करके मर जाते हैं। तो मैंने कहा अगर ऐसा ही होना होता तो हमारा जब हीमोग्लोबिन फिफ्टीन होता है तो जो हीमोग्लोबिन सेल्स थे फिफ्टीन वाले, तो वो अपना फिफ्टीन वाला जो हीमोग्लोबिन जो वॉल्यूम थी वो आने वाले नए सेल्स को देके क्यों नहीं मरते? फिर हमारा जो आने वाला जो समय होता है उसमें हमारा हीमोग्लोबिन कम ज्यादा क्यों होता रहता है? या फिर ये मेरी स्किन है और इस स्किन के अंदर यदि वसा की मात्रा ज्यादा है और ये अभी हाल फिलहाल ग्लो कर रही है, तो कल जब मैं नब्बे साल का हो जाऊंगा तो ये ग्लो उसको ट्रांसफर क्यों नहीं करके जाती है? मेरी आंखों की जो सेल्स हैं वो जब मरेंगे तो ये जो शक्ति मेरी आज देख पा रही है वो अगले वाले को ट्रांसफर करके मरेंगे कि नहीं मरेंगे? तो क्या ये सेल्स की जो योजना है वो सिर्फ दिमाग में ही है या कहीं और भी है? यहां आकर वो श्रीमान जी अटक गए। फिर मैंने कहा ठीक है, आपने कभी सामने से शेर देखा है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा अगर मान लो आपको शेर के सामने छोड़ दिया जाए तो आपको क्या होगा, भयभीत होंगे? बोले हाँ बिल्कुल भाई, भयभीत, वो मुझे खा जाएगा। मैंने कहा आपको कैसे पता? जब आपने एक्सपीरियंस नहीं लिया। और साइंटिस्ट लोग और खास तौर पर के जो लोग आत्मा परमात्मा को नहीं मानते हैं वो लोग इस बात में विश्वास रखते हैं, अपने आप को बहुत ज़्यादा बड़ा साइंटिस्ट बोल के इस बात में विश्वास रखते हैं कि जब तक हम किसी चीज़ को करके नहीं देखते उसका अनुभव हमको नहीं आता है। तो मैंने कहा जब शेर के सामने नहीं गए तो वो अनुभव आपके अंदर आया कैसे?
उसने कहा सोचने से, विचारने से आया, दूसरों को देखने से आया, सुनने से आया। तो मैंने कहा सुनने से आपको टेंथ आई? उसने कहा नहीं। मैंने कहा सुनने से आपको वैवाहिक जीवन का जो आनंद होता है या ब्रह्मचर्य जीवन का जो आनंद होता है या जो बुढ़ापे में जो कमजोरी होती है वो सुनने से कभी फील हुई? बोला नहीं हुई। मैंने कहा अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति आपको ये कहता है कि मैं बूढ़ा हो गया हूं, मेरे घुटनों में दर्द हो रहा है और मैं बिल्कुल मरने के कगार पर हूं, मैं मर जाऊंगा, तो क्या आपको वो अनुभूति होती है? बोले नहीं होती। मैंने कहा फिर ये शेर वाली अनुभूति कैसे आपको आई? एक बच्चा जब पैदा होता है, उसने अपनी, मान लो कि उसका पहला पहला जीवन है, पहला और अंतिम जीवन मैं मान लेता हूं, पहला और अंतिम जीवन है, तो जब बच्चा पैदा होता है उसके दूसरे तीसरे महीने आप उसको देखोगे, सोता हुआ बच्चा कभी हंसता है कभी रोता है। तो जब बच्चे ने कभी हंसी खुशी का कोई अनुभव नहीं लिया तो उसके चेहरे पर स्माइल कैसी? और बच्चा किस चीज से अचानक से डर के रोता है? कुछ तो कांस्टेंट है, कुछ तो ऐसी चीज है जिसके पास वो अनुभव था और वो अनुभव आज भी उस छोटे से बालक के अंदर है। बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जिसका हम अनुभव लेते नहीं है, हमको पता होता है। छोटे बच्चे होते हैं, किसी व्यक्ति के पास नहीं जाते, किसी के पास आराम से चले जाते हैं। छोटे बच्चे कुछ होते हैं जो कुत्ते को तुरंत पकड़ लेते हैं, कुछ बच्चे कुत्ते से दूर से देख के ही भागते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो गाय के नीचे भी खेल लेते हैं, कुछ बच्चे गाय को पास तलक नहीं जाते। ये सब के अंदर भिन्नता कैसे? विषय थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, परंतु जानना आवश्यक है। और जानना इसलिए आवश्यक है क्योंकि ये मैं हूं, और यदि मैं स्वयं को नहीं जानता हूं तो मैं कुछ भी जान लूं वो मेरे लिए बेकार है। तो अब हम बात करते हैं शरीर की। मान लिया कि ये जो पूरा शरीर है ये सिर्फ और सिर्फ शरीर है, इसके अंदर कुछ भी कांस्टेंट चीज नहीं है, आत्मा नाम की कोई चीज नहीं है। तो हम ये तो सब मान ही चुके हैं, साइंटिस्ट लोग मान चुके हैं, जो माल न्यूट्रिशन माल न्यूट्रिशन का हमेशा गीत गाते रहते हैं, वो ये तो मानते होंगे कि ये शरीर जो है वो भोजन से बना है। तो भाई मेरे, मुझे बस छोटी सी इतनी सी बात बता दीजिए कि अच्छे से अच्छा भोजन सब करते हैं। बीस प्रेग्नेंट महिलाओं को एक साथ रखा जाए, और उन महिलाओं को एक जैसा भोजन दीजिए, एक जैसा स्वास्थ्य चेकअप दीजिए, और उन सबका जो भी खान पान, रहन सहन, एवरीथिंग, सब कुछ सेम टू सेम रखो। तो जो आपने सेम टू सेम भोजन दिया, सेम टू सेम न्यूट्रिशन गया, सेम टू सेम जब कच्चा माल अंदर गया तो सेम टू सेम प्रोडक्ट निकलना चाहिए। लेकिन 20 बच्चों में से कोई किसी स्वभाव का है, कोई किसी स्वभाव का है, ऐसा क्यों? और कई बार जो अमीर लोग होते हैं, अच्छे से अच्छा खिलाते हैं, तो उनके बच्चे मंदबुद्धि पैदा हो जाते हैं, उनके बच्चे कमजोर पैदा हो जाते हैं। और जो कुछ गरीब लोग होते हैं, जो भी उपलब्ध हो गया बस उसी को खा लिया, उनके बच्चे बड़े दिमागदार भी होते हैं, उनके बच्चे शरीर सौष्ठव भी उनका अच्छा होता है। तो ये भिन्नता कैसे? जब भाई मारुति की फैक्ट्री में प्लास्टिक दाना सेम टू सेम गया और सेम टू सेम प्रोडक्ट बनकर आया, तो भाई यहां से सेम टू सेम प्रोडक्ट क्यों नहीं आया? तो इस बात का जवाब साइंटिस्ट लोगों के पास में है नहीं। तो ये कुछ ऐसे तर्क हैं जिनमें आपको ना तो बहुत बड़ा दिमाग लगाने की आवश्यकता होती है, ना बहुत बड़ा ग्रंथ पढ़ने की आवश्यकता होती है, ना ही बहुत ज़्यादा शास्त्र, मंत्र, श्लोक याद रखने की आवश्यकता होती है। ये तो मात्र कुछ एक लॉजिक है। और सत्य सनातन यूट्यूब चैनल पर हमारा सिर्फ यही ध्येय रहता है कि किस प्रकार से हम अपने धर्म से जुड़ी हुई गहन चीजों का, जो हमारा हिंदू सत्य सनातन विद्या है, जो हमारा आर्ष विज्ञान है, जो हमारे arya जनों ऋषि जनों के द्वारा बनाया हुआ दर्शन है, उसको हम आप तक सुग्राह्य भाषा में, सरल भाषा में, आपकी खुद की भाषा में, छोटे-छोटे तर्क वितर्क के आधार पर, छोटे-छोटे तर्कों के आधार पर कैसे पहुंचा सके। तो मुझे आशा है कि आज के तर्क वितर्क आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे तो उसको आगे बढ़ाइए, लोगों तक पहुंचाइए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। सभी मेरे साथ बोलें, सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। ओम नमस्ते।